हेलो बच्चों, जेईई मेन का vector का आगे क्वेश्चन क्वेश्चन आपके सामने बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है और 6 अप्रैल शिफ्ट टू का क्वेश्चन है। क्वेश्चन में कहा जा रहा है ए vector आपको गिवन है two i cap plus j cap minus k cap and B vector. B vector क्या है जरा इसे समझो। इसमें आपको क्या दिया है, ए vector का पहले क्रॉस होगा आई कैप जे कैप के साथ, देखिए, और फिर जो बनेगा उसका आई कैप के साथ क्रॉस होगा, फिर जो फाइनल एक vector बनेगा फिर उसका आई कैप के साथ क्रॉस होगा। बेटा इतना तो क्लियर करिए, दो vector का जब क्रॉस होता है तो हमारा vector ही मिलता है हमको। इतनी बात क्लियर करनी है, दो vector का क्रॉस करने पर vector ही मिलेगा, ध्यान रखिए। तो ये क्लियर है, दोनों vector क्रॉस करके vector मिलेगा, फिर उसका vector के साथ क्रॉस होगा, फिर vector आएगा, फिर एक आई कैप के साथ क्रॉस होगा। देखो इधर बहुत ही जबरदस्त कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है और अच्छे से समझो क्या कह रहा क्वेश्चन। ए vector है और बी vector है, चलो पहले बी को बना लिया जाएगा, ठीक है, क्रॉस कर ले, बहुत बच्चों की तरह हो जाएगा, ये बी vector आ जाएगा। उसके बाद क्या कह रहा है, कितना कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है समझ लो, ट्वेल्थ लेवल का ही क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन में कह रहा है then the square of projection of A on B, यानी ए vector का बी पर जो प्रोजेक्शन है उसका स्क्वायर पूछ रहा है। इसका मतलब क्या होगा बोलो, ए vector का प्रोजेक्शन बी पर क्या होगा? जब भी किसी vector का प्रोजेक्शन बोला जाता है दोनों का डॉट किया जाएगा और जिस पर प्रोजेक्शन बोला है उसके मॉड से डिवाइड किया जाएगा। इतनी बात आप बच्चों को ध्यान में रखनी है बेटा, इतना कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए पहले, इतनी बात आप बच्चों को ध्यान रखनी है, कॉन्सेप्ट इतना क्लियर कर लीजिए कि जब भी हमें इसका प्रोजेक्शन इस पर बोला है, दोनों का डॉट और डिवाइड में मॉडुलस ऑफ बी, कुल मिला के बी को फाइंड करना होगा, बी पता चलेगा तब हो गया बच्चों वाला क्वेश्चन। तो यहां पर अब हम देखें कैसे करेंगे, बी को कैसे फाइंड करेंगे जरा सीखेंगे। देखो बेटा ट्रिपल प्रोडक्ट आपने पढ़ा होगा, ए vector का अगर हम क्रॉस करेंगे B vector cross C vector के साथ, जरा ध्यान से सुनिएगा, ए vector का अगर क्रॉस होगा, ठीक है, ए vector का अगर क्रॉस होगा बी क्रॉस सी, तो इसका फॉर्मूला क्या है, ये लिखोगे बी vector और फिर क्या होगा इन दोनों का डॉट ए डॉट सी और यहां पर माइनस, फिर क्या होगा बेटा माइनस, ये फॉर्मूला होता है। लेकिन ये ध्यान रखना पहला वाला vector सिंगल है, बाकी दो vector ब्रैकेट के अंदर है। तो यहां पर बी लिखा, ये ट्रिक बता रहे हैं, ये फॉर्मूला तो ये है यार, फॉर्मूला तो ये है, लेकिन हम ट्रिक से इसे याद करा रहे हैं। देखो फॉर्मूला क्या है, A vector dot C vector B, फिर माइनस इधर हो जाएगा A vector dot B vector और ए सी। अगर इस ट्रिक को समझोगे तो कैसे याद किया जाएगा इसको जरा समझिएगा, कैसे याद करना है जरा इसे कॉन्सेप्ट को क्लियर करो बेटा।
कॉन्सेप्ट क्लियर कीजिए कैसे, देखो इस फॉर्मूले को कैसे बनाएंगे। देखो इधर क्या किया हमने, ये लिखा बी vector और फिर यहां पर माइनस, फिर यहां पर सी vector, ब्रैकेट के अंदर जो पहला vector उसको लिखा, फिर जो दूसरा vector उसको लिखा, ये ट्रिक बता रहे हैं। फिर ये बी लिख दिया तो अब इन बी को भूल जाओ, ए और सी का डॉट किया जाएगा, और यहां पर किसको लिख दिया, सी को लिख दिया, सी को भूल जाओ, ए और बी का डॉट होगा। ये आपके सामने टेक्निक है सर। ये देखो एक vector, दो vector, तीन vector, ये देखो ये आपका कह सकते हो vector ट्रिपल प्रोडक्ट, तो उससे थोड़ा जल्दी हो जाएगा करने के लिए आप कर सकते हो। अगर डिटेल में पहले इसके साथ करो फिर आई के साथ, तो उतना लंबा क्यों जा रहे हो, जो हम तरीका बता रहे हो उस पर ध्यान दीजिए। और अगर हमारा शुरुआत में दो vector का क्रॉस हो रहा है और थर्ड vector ये है, देखो सिंगल अब जो है वो लास्ट वाला है, इसमें क्या है सिंगल पहले वाला, देखो शुरुआत में दो vector है तो ये वाला कॉन्सेप्ट। तो इसमें क्या करना है, जो ये वाला vector होगा ब्रैकेट के अंदर जो ये बाद वाला, इसको पहले लिख देना है, फिर माइनस, फिर क्या होगा बेटा, फिर इसको लिखोगे ए। अब आपने एक vector बी को लिख दिया, बचा कौन, ए और सी, उन दोनों का डॉट करके अंदर लिख दीजिए। अब बचा कौन है, फिर ए को लिख दिया, अब बचा कौन, बी और सी, उन दोनों का डॉट करके अंदर लिख दिया। तो बस यही कॉन्सेप्ट को लगाया जाएगा। तो बताइए क्या किया जाए इसमें, अब बहुत इजी हो गया, यहां पर आसानी से आ जाएगा बेटा। कैसे, देखो इधर बी vector अब निकाल रहे हैं, तो बी vector क्या होगा, B vector is equal to, यहां पर बी vector जो होगा वो क्या होगा बोलो, इसको पहले लिख देते हैं, यानी आई कैप और I cap plus J cap ये लिख दिया। तो यहां पे डॉट किसका होगा, ए vector और बाकी बचे हुए दो vector का ए, ये हो गया। फिर माइनस माइनस लिखोगे, फिर इस ए vector को लिखोगे और इन दोनों का dot I cap plus J cap dot I cap. बेटा समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है, इतनी बात क्लियर हो जानी चाहिए। भैया जो दो vector क्रॉस हो रहे हैं, इस vector को पहले लिखा और इन दोनों का डॉट करना है, ये तो बताया था भाई। P vector cross Q vector cross R लिखा है एक, तो ये हमेशा क्यू vector को पहले लिखो और फिर माइनस, फिर पी vector को लिखो और यहां पर जो लिखा है क्यू, तो इन दोनों का डॉट कर दो बचे हुए दोनों का। अब यहां पर क्या लिखा है, पी लिखा है, तो बचे हुए दोनों vector का डॉट, तो वही तो किया बेटा, वही तो क्या, दूसरे नंबर वाले को लिख दिया पहले और ये जो बचे हुए दो vector इनका डॉट करके इसमें लिख दिया, फिर यहां पर ए लिखोगे, इन दोनों का डॉट करके लिख दिया। तो इससे देखो कितनी जल्दी से हमारा बी vector अभी नहीं बनेगा, ये बी vector नहीं होगा, ये बी vector नहीं होगा। फिर इसके साथ आई का क्रॉस कर देंगे, खत्म हो जाएगा। तो अब देखिए क्या होगा, जो भी यहां पर ये बन के निकल रहा होगा ये हमारा क्या है, अंदर वाला पोर्शन है।
ये हमारा बच्चों क्या है, इतना पोर्शन है, और जो बनेगा उसमें आई कैप का क्रॉस हो जाएगा, बस तब आ जाके हमारा बी vector है। तो ए vector का डॉट करेंगे आई कैप के साथ, तो ए vector इतना है, इसका डॉट करोगे तो केवल आई कैप का कोएफिशिएंट ये वन है, और यहां पर कितना है टू, तो ये टू हो गया, और दो हो गया तो दो के अंदर मल्टीप्लाई कर दो, two i cap plus two j cap minus ये आपका जे कैप इसमें है नहीं, आई कैप आई कैप यानी वन हो गया, और ए कितना है ये, तो पूरा वन है, मतलब कुल मिला के माइनस के अंदर ए में मल्टीप्लाई हो जाएगा, टू आई कैप माइनस का जे कैप प्लस का के कैप। तो यहां से टू आई कैप से टू आई कैप कैंसिल, तो J cap cross K cap, और इसी में आई कैप का क्रॉस कर दोगे, ये अंदर वाली वैल्यू आ गई है, ये पूरा अंदर वाला पोर्शन है, और उस वक्त आई कैप क्रॉस कर दोगे, अब आपका बी vector बन जाएगा। और आप जानते हैं J cap cross I cap plus, यहां पर प्लस है बेटा, ये टू आई कैप में J cap J cap plus K cap, और ये जो क्रॉस करेंगे आई कैप के साथ ये हो गया, और इधर लिखेंगे जे कैप क्रॉस की I cap, J cap cross I cap और प्लस इधर क्रॉस करेंगे K cap cross I cap. अब बताओ बच्चों वाला सवाल बनेगा, ये तो आपको मालूम है I cap J cap K cap का कॉन्सेप्ट मालूम होना चाहिए बेटा। क्या होता है, अगर I cap cross J cap होगा तो के कैप होगा, लेकिन उल्टा जाओगे J cap cross I cap तो माइनस का के कैप, और इधर K cap cross I cap कितना होगा, K cap cross I cap वो हमारा जे कैप हो जाएगा। तो अब बताओ बच्चों वाला क्वेश्चन हुआ कि नहीं हुआ? बी vector आपके सामने आ गया, ए vector है, प्रोजेक्शन निकालना है, तो प्रोजेक्शन क्या होगा, A vector dot B vector divided by modulus of B. इन दोनों का डॉट करो जरा, ए vector का बी के साथ डॉट करो तो इसमें के कैप कोएफिशिएंट कितना है, माइनस वन, तो ये के कैप के कैप कोएफिशिएंट मल्टीप्लाई करोगे तो minus one minus one one हो गया, और जे कैप कोएफिशिएंट इधर वन है उधर भी वन है तो वन होगा, और बी का मॉड कितना होगा आपको मालूम है, मॉड कैसे आता है, इसके जो कोएफिशिएंट है उनका स्क्वायर करेंगे अंडर रूट के अंदर, माइनस वन का स्क्वायर वन प्लस वन, तो ये हो जाएगा टू अपॉन रूट टू। अब इसका स्क्वायर पूछ रहा है ना, आप क्वेश्चन में देख लीजिए उसका स्क्वायर पूछा जा रहा है। जो हमारा प्रोजेक्शन है ये लिखा है square of projection of A on B, जो हमारा ए का प्रोजेक्शन बी में आ रहा है उसका स्क्वायर बोल रहा है, तो इसका स्क्वायर हो जाएगा फोर डिवाइड में टू, और ये आप देख सकते हैं टू, तो आपका ऑप्शन डी पार्ट करेक्ट हो गया। तो यहां पर देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन सवाल था। आइए दूसरा क्वेश्चन लिखेंगे। ये क्वेश्चन भी बेटा आईआईटी जेई में और जेईई मेन में इससे पहले रिपीट हो गया है, मतलब एग्जैक्टली ये सवाल नहीं लेकिन पैटर्न वही है और बहुत आसानी से हम सॉल्व कर लेंगे। क्वेश्चन पहले रीड करो जल्दी से, क्वेश्चन को आप सभी बच्चे देख लीजिए, पहले क्वेश्चन को अच्छे से देख लेना है बेटा, क्वेश्चन को अच्छे से समझ लेना है, क्वेश्चन में क्या कह रहा है।
देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है। क्वेश्चन आपको आपके सामने लिखा है जेईई मेन का 6 अप्रैल शिफ्ट टू का है ये भी। ए vector आपको गिवन है six i cap plus j cap minus k cap and ये देखो ए vector गिवन है और बी vector गिवन है i cap plus j cap और C is a vector such that उसका जो मॉडुलस है वो छह के बराबर है या छह से बड़ा है। बहुत सारे बच्चे इसको देख के डर जाते हैं, अरे डरना नहीं यार, पूरा पढ़ो तो। A vector dot C vector, A vector का डॉट सी vector के साथ six times modulus C of C vector है और C vector minus A vector का मॉड टू रूट टू है। एंगल बिटवीन इन दोनों vector के बीच का एंगल हमारा साठ डिग्री है। तो हमें बताना है क्या, हमें बताना है इसकी वैल्यू बतानी है उन दोनों के बीच का एंगल। तो बेटा देखो बेटा आपको इसकी वैल्यू फाइंड करनी है ना, चलो वहीं पर ही बता देते हैं। देखो आपको इसकी वैल्यू फाइंड करनी है बेटा, इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। आप ये मुझे बताइए, दो vector का जब भी हम क्रॉस करते हैं बेटा, जरा बहुत ध्यान से देखिएगा, दो vector का जब भी हम क्रॉस करेंगे तो क्या होगा, पहले वाले vector का मॉडुलस और दूसरे वाले vector का मॉडुलस और साइन थीटा एन कैप नहीं होगा, एन कैप तब होगा जब मॉड नहीं होगा। चलो भाई ये हो गया। तो आप ये बताओ तो इसकी वैल्यू क्या होगी भाई, इसका इन दोनों के बीच का एंगल इसीलिए तो दिया ए क्रॉस बी का मॉड, तो ए क्रॉस बी तो आ जाएगा भैया, क्लियर है, ए vector बी और बी vector भी क्लियर है, और मॉडुलस ऑफ सी vector, तो यहाँ पर साइन थीटा उनके बीच का एंगल साठ डिग्री भी दिया हुआ है, तो ये निकाल लो, ये तो आ ही गया, कोई दिक्कत नहीं। मॉडुलस ऑफ सी किसी तरह से आ गया तो खत्म। चलो पहले ए क्रॉस बी निकाल के रख दे रहे हैं, जरूरत पड़ेगी उसकी, तो डिटरमिनेंट बनाइए, सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पर होगा A vector cross B vector, कितना होगा बोलो बताओ, I cap J cap K cap, A vector coefficient लिखो बेटा six one minus one, B vector coefficient one one, K cap है नहीं जीरो, प्लस माइनस प्लस, तो यहाँ पर कितना होगा, इसको हटाएँगे इसको हटाएँगे जीरो यानी वन, इसके साथ मल्टीप्लाई आई कैप केवल, इधर हटाओ इधर हटाओ, छह ये हो गए वन, माइनस के साथ मल्टीप्लाई जे कैप, इसको हटाओ इसको हटाओ, छह माइनस एक पांच, तो प्लस फाइव के कैप, ये क्या होगा, ये हमारा A vector cross B vector होगा। और इसके मॉड की अगर जरूरत पड़ती है तो इसका मॉड आप अच्छे से जानते हो, वन का स्क्वायर वन, माइनस वन का स्क्वायर वन, वन और वन टू, और पांच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस और दो सत्ताईस, सत्ताईस का अंडर रूट मॉड यही होगा ना, नौ इंटू तीन यानी थ्री रूट थ्री, ये इसका मॉड हो गया बेटा।
ध्यान से देखिए बच्चों, अब क्या करना है, यहाँ पर जरा समझ लो बेटा, क्वेश्चन बहुत सिंपल है। ये क्यों दिया है यार, mod c greater than equal to six क्यों दिया? बहुत लोग ये देख कर ही डर गए, मेरे बस की नहीं है। अरे भैया इसलिए दिया होगा, हो सकता है मॉड सी की दो वैल्यूज आ रही होंगी, एक छह से कम आ रही होगी, दूसरी छह से ज्यादा आ रही होगी, तो छह से जो बड़ी होगी उसी को लोगे, क्योंकि mod c greater than equal to six है। और यहाँ पर हमें जो एक डाटा गिवन है, हमें मॉड सी परेशान करेगा। चलो भाई मॉड सी कैसे आएगा, ये देखो ए डॉट सी है, हमें मालूम है इसका होल स्क्वायर करने से हमें मॉड सी का स्क्वायर यानी मॉड ए का स्क्वायर टू ये बनेगा, तो इसका स्क्वायर करो, ये वाली चीज है, इसका स्क्वायर करिए, इधर स्क्वायर करो, तो मॉडुलस ऑफ सी का square plus modulus of A का स्क्वायर माइनस टू टाइम दोनों का डॉट, दोनों का डॉट, और ये आपको is equal to right side में इस तरीके से आया हुआ है सवाल भैया, आईआईटी में आया था पहले। ये चार चार दूनी आठ हो गया। अब यहाँ पे मॉडुलस ऑफ सी कितना है, एक काम करो यहाँ पे रखो मॉडुलस ऑफ सी का स्क्वायर और मॉडुलस ऑफ ए कितना है, इसका मॉड निकाल लो, छत्तीस और एक सैंतीस माइनस वन का वन प्लस होगा, छत्तीस और एक सैंतीस और एक अड़तीस, रूट अड़तीस, उसका स्क्वायर करोगे अड़तीस, माइनस यहाँ पर ए डॉट सी सिक्स रखोगे, जब यहाँ पे सिक्स रखोगे तो कितना हो गया बारह, modulus of c equal to eight. चलो थोड़ी देर के लिए मॉड सी को आप एक्स लेट कर लीजिए, समझ लीजिए एक्स की तरफ फील करेंगे, x square minus twelve x और इधर आएगा कितना होगा प्लस तीस इक्वल टू जीरो। फैक्टर करने का प्रयास कर रहे हो आप, फैक्टर करने का अगर प्रयास कर रहे हो फैक्टर नहीं हो पाएगा बेटा, फैक्टर नहीं हो पाएगा। एक ट्रिक बता दें, क्वाड्रेटिक अगर कोई ऐसी दी है जिसमें एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट यूनिटी होता है और आपका एक्स का कोएफिशिएंट अगर इवन है, मजा आ जाएगी ऐसी ट्रिक सुन के, मजा आ जाएगी बेटा। देखो इधर क्या है, कोई भी क्वाड्रेटिक है, कोई भी एनी क्वाड्रेटिक इक्वेशन, और अगर उसका क्या है एक्स का कोएफिशिएंट इवन है, फिर से सुन लीजिए, एक्स का कोएफिशिएंट इवन है और ये अगर वन है, तुरंत एक्स की वैल्यू कैसे निकलेगी, एक्स इक्वल टू, इसमें माइनस मल्टीप्लाई करो और दो से डिवाइड करो, तो माइनस का मल्टीप्लाई माइनस हो गया, दो से डिवाइड टू हो गया, प्लस माइनस अंडर रूट, इसका स्क्वायर करके लिखो चार, और कांस्टेंट को माइनस कर दो, मतलब अगर ये माइनस है तो प्लस करना है, यहाँ पे माइनस लिखना है और उसको जो लिखा है कांस्टेंट। अब ये देखो minus two plus minus under root three, अब लगा दीजिए श्रीधराचार्य, यही आएगा। जैसे लिखा है एक्स स्क्वायर माइनस का एट एक्स प्लस का फोर इक्वल टू जीरो, बताओ क्या होगा, एक्स इक्वल टू क्या होगा, माइनस का मल्टीप्लाई दो से डिवाइड, माइनस का मल्टीप्लाई प्लस दो से divide four plus minus under root, इसका स्क्वायर करोगे सोलह और कांस्टेंट को माइनस करोगे तो four plus minus under root बारह। बेटा ये दो गजब की ट्रिक है बेटा। चलिए आइए यहाँ पे क्या होगा, एक्स इक्वल टू माइनस का मल्टीप्लाई करोगे छह और ये हो गया प्लस माइनस अंडर रूट इसका स्क्वायर छत्तीस और ये माइनस तीस, तो ये कितना होगा? सिक्स प्लस माइनस छत्तीस में छह गया, सॉरी तीस गया छह। अब ये बताओ सिक्स प्लस रूट सिक्स और सिक्स माइनस रूट सिक्स, देखिए कमाल का कॉन्सेप्ट। आप यहाँ पर जरा ध्यान दीजिए, मॉडुलस ऑफ सी आपको greater than equal to six दिया है, यानी मॉड सी की वैल्यू छह से ज्यादा होगी और यहाँ पर ये वाली वैल्यू छह से कम है, तो ये हमारा सी। और देखो six plus root six type में भी आ रहा है आंसर। तो यहाँ पर एक्स का मतलब हमारा मॉड सी, जो हमारा मॉड सी होगा बेटा, जो हमारा मॉड सी होगा वो कितना होगा पहले बच्चों ये बताइए, मॉड सी हमारा कितना होगा बेटा? मॉड सी हमारा यार देखो यार greater than equal to six, यानी मॉड सी वो होगा जो छह से बड़ा होगा। वहाँ पे अगर लेस देन होता तो ये वाला ले लेते, ठीक है। तो यानी मॉडुलस ऑफ सी हमारा होगा, वो लिख दिया है सिक्स प्लस रूट सिक्स। अब हमें क्या बताना है, इसकी वैल्यू बतानी है। तो A vector cross B vector का क्रॉस सी, अब दो vector का जैसे क्रॉस होता है वही लगा दो, पहले वाले का क्रॉस, सॉरी पहले का मॉड और फिर दूसरे का मॉड और उनके बीच का एंगल, एंगल आपको मालूम है साठ डिग्री है, क्वेश्चन में गिवन है। अब ये बताइए ए क्रॉस बी का मॉड कितना आया है, ये आपका आया है थ्री रूट थ्री और मॉडुलस ऑफ सी कितना है, ये आपका सिक्स प्लस रूट सिक्स। और आप रूट रूट साठ सिक्सटी डिग्री क्या होता है, रूट थ्री बाई टू, तो ये हो जाएगा रूट थ्री में रूट थ्री का मल्टीप्लाई थ्री हो गया और थ्री का फिर थ्री से मल्टीप्लाई नाइन बाई टू और सिक्स प्लस रूट सिक्स। देखिए कोई ऑप्शन है, कोई ऑप्शन नजर आ रहा है, बिल्कुल नजर आ रहा है सी पार्ट। देखिए कितने जबरदस्त क्वेश्चन होते हैं, कोई दिक्कत नहीं बेटा। ट्वेल्थ भी अगर अच्छे लेवल से आपने पढ़ा है, बहुत कॉन्सेप्ट चलता है, इसमें क्या दिक्कत थी बताओ, कौन सा क्वेश्चन इसमें कौन सा डर था? बस ये सवाल पहले आ चुके हैं यार, ऐसा थोड़ा ना कि पहला क्वेश्चन। हाँ ये नहीं कहेंगे कि बिल्कुल एग्जैक्ट ये जैसे ये बदल दिया, अब हम इसको बदल दें लेस देन कर देंगे आंसर चेंज हो जाएगा। अब इसको कर दें लेस देन, अब यहाँ पे लेस देन के लिए ये, ये वाला लेना पड़ेगा आपको छह से कम, तो इसलिए दो सी आ रहे हैं, इसलिए प्रॉब्लम हो रही है, तो परेशान ना हो, ऐसा सवाल में बना के दे दिया कि तुम एक ही सी ले पाओ। चलो आगे बढ़ेंगे भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। हमारे सामने नेक्स्ट क्वेश्चन जेईई मेन 2024 का 8 अप्रैल। ये सारे क्वेश्चन यार जेईई मेन के कुछ सीखने को मिलेगा आपको। चलिए अब देखो यहाँ पर सबसे बड़ी चीज है, क्या क्वेश्चन में कहा जा रहा है, क्वेश्चन में कहा जा रहा है the set of all alpha, यानी for which the vectors and B are inclined at an obtuse angle for all. बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, बहुत ध्यान से सुनना। कॉन्सेप्ट को स्ट्रांग अगर आपने कर लिया, मैं आपको चैलेंज कर रहा हूं, कोई भी सवाल दुनिया का आपको पूछ लिया जाए आप उसे सॉल्व कर सकते हैं।
मतलब हम आपसे कह रहे हैं कि कोई भी सवाल आप कर सकते हो बेटा, बस आप कॉन्सेप्ट को अच्छे से पढ़ लीजिए। देखो यहाँ पर क्या कह रहा है, अल्फा की ऐसी वैल्यूज का कलेक्शन करना है जिनके लिए इन दोनों vector के बीच का ऑब्ट्यूस एंगल। तो सुन लीजिए, इसको दिमाग में बैठा लीजिएगा, नोट करके लिख लीजिए, अभी हम इसको रब भी कर देंगे, नोट करके लिख लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट नोट, सारा कलेक्शन करेंगे इंपॉर्टेंट का। अगर दो vector के बीच में एक्यूट एंगल बनता है, acute angle between A vector and B vector, तो क्या कॉन्सेप्ट लगाना चाहिए बेटा? अगर एक्यूट एंगल बोलेगा तो A dot B greater than zero होगा। सर कैसे इसको एक्सप्लेन, चलो अभी करते हैं। और obtuse angle, obtuse angle between, obtuse angle between A vector and B vector, A vector और बी vector के बीच में अगर ऑब्ट्यूज एंगल यानी 90 से ज्यादा बन रहा होगा तो उन दोनों का डॉट लेस देन जीरो होगा। इस कॉन्सेप्ट को दिमाग में बैठा लिया, कैसे हुआ जरा समझो बेटा। होता क्या है, A dot B is equal to modulus of A vector modulus of B vector cos theta. तो हमारा कॉस थीटा जो होगा वो क्या होगा, ए डॉट बी डिवाइड में modulus of A modulus of B. आप जानते हो कॉस थीटा, बेटा देखो दो vector के बीच का एंगल बहुत इंटरेस्टिंग है। एक बात आपको बता दें, दो vector के बीच का एंगल जीरो और 180 डिग्री के बीच में बनता है। सर ये क्या बात कर रहे हैं, बिल्कुल ये जबरदस्त कॉन्सेप्ट है, इसलिए साइन कभी निगेटिव, जीरो से 180 के बीच में साइन निगेटिव नहीं होगा। कॉस थीटा निगेटिव कब होगा? अगर हम क्वाड्रेंट की बात करेंगे जब जीरो से 90 के बीच में होगा तब हमारा कॉस क्या होगा, ऑलवेज पॉजिटिव होगा। ध्यान रखिए कॉस हमारा पॉजिटिव रहेगा, तो ये इसलिए cos theta greater than zero किया। और ये ए डॉट बी और ये क्या होगा, modulus of A modulus of B और ये ग्रेटर देन जीरो, ये उधर चला गया तो ये आ गया, लेस देन जीरो करोगे तो फिर वही चीज निगेटिव आ गया। तो इतनी बात ध्यान रखनी है बेटा। चलो तो रब कर दिया जाए। अब हम आते हैं अपने क्वेश्चन पर। बस तुम्हें करना क्या है, आज के बाद कभी भी ऐसा कोई भी सवाल पूछ लिया जाए तो आपको क्या करना है, कभी भी कहा जाएगा कि दो vector के बीच में अगर ऑब्ट्यूज एंगल बन रहा है तो हम क्या करेंगे बेटा, जरा समझो। दो vector के बीच में अगर ऑब्ट्यूज एंगल बन रहा है तो ये ध्यान रखना उन दोनों का जो डॉट होगा वो निगेटिव होगा, लेस देन जीरो। और ये किसके लिए होगा, फॉर टी कुछ भी हो जाए, फॉर ऑल टी के लिए। क्वेश्चन में गिवन है ए डॉट बी करो, दोनों का डॉट करो जरा, ए vector बी vector रखने की जरूरत नहीं। डॉट कैसे होगा, जो आई कैप का कोफिशिएंट है और जो इधर है उनको मल्टीप्लाई करो, अल्फा टी में टी का मल्टीप्लाई अल्फा टी स्क्वायर, और ये सिक्स का मल्टीप्लाई माइनस टू में मल्टीप्लाई करोगे माइनस का ट्वेल्व टी, और कांस्टेंट है माइनस, सॉरी के क्या है माइनस थ्री, और ये माइनस थ्री और माइनस टू यानी plus six alpha t less than zero. देख लीजिए आप भैया, ये आपका क्या क्या question minus two alpha t में माइनस थ्री का मल्टीप्लाई तो माइनस माइनस प्लस और टू थ्री जस्ट सिक्स अल्फा टी हो गया। अरे यार अब ये क्वाड्रेटिक का सवाल बन गया मेरे बच्चों, अल्फा पूछ रहा है ना क्वाड्रेटिक कैसे, टी में क्वाड्रेटिक बनाओ, टी स्क्वायर प्लस का सिक्स अल्फा टी और minus twelve t less than zero. Sorry ये आपका इसमें आपका टी नहीं होगा, जरा समझिए बेटा, यहां पर टी नहीं होगा, क्यों देख लीजिए आप समझ में आ गए क्यों नहीं होगा टी। देखो ये माइनस टू है और वो सिक्स है, तो माइनस टू का सिक्स में माइनस ट्वेल्व हो गया। चलो भाई अब ये क्वाड्रेटिक बन गया। अब जरा याद करो, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आपको याद दिला दें, कोई भी क्वाड्रेटिक होती है आपको मालूम है क्वाड्रेटिक जो होगा वो हमारा दो टाइप का होगा, या तो माउथ ऊपर की ओर होगा या नीचे की ओर होगा। चलो ये क्वाड्रेटिक का बहुत डीप में आ जाएंगे फिर, तो ये हमें क्वेश्चन डिस्कस करने हैं ना, तो क्वाड्रेटिक के वीडियो में इसको बताया जाएगा। लेकिन आप ये याद रखना, कोई क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन अगर हम कह रहे हैं पॉजिटिव है फॉर ऑल एक्स का मतलब है, फॉर ऑल एक्स का मतलब एक्स कुछ भी रख दीजिए, एक्स कुछ भी रख दीजिए, इस क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन की वैल्यू ऑलवेज पॉजिटिव होगी। और आपको बता दें क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन कुछ ऐसा बन रहा होगा, अगर आप अब आप कोई भी एक्स रखोगे हर एक एक्स पर वो ये क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन पॉजिटिव होगा। तो क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन पॉजिटिव होगा तो ये याद रखना, अगर ऐसा लिखा है तो जो एक्स स्क्वायर कोएफिशिएंट है पहले वो पॉजिटिव होना चाहिए और उसका डी निगेटिव होना चाहिए, ध्यान रखना। अगर डी निगेटिव है तो क्वाड्रेटिक का जो ग्राफ होता है वो कभी एक्स एक्सिस को कट नहीं करेगा, तो उसका हर एक एक्स पर वैल्यू पॉजिटिव रहती है। दूसरा क्या है, अगर हमारा कोई क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है जो निगेटिव है फॉर ऑल एक्स, ठीक है, सभी एक्स के लिए, तो ये क्या होगा बोलो, इसके लिए क्या होना चाहिए, एक तो ए निगेटिव होगा और दूसरा क्या होगा बोलो, डी हमारा क्या होगा, लेस देन जीरो। बस कर दीजिए आप कॉन्सेप्ट कंप्लीट हो गया क्वेश्चन। यहां पर जो अल्फा है इसका जो कोएफिशिएंट है ये निगेटिव है, तो ये अल्फा लेस देन जीरो, और क्या होगा, इसका जो डी है वो लेस देन जीरो, और डी क्या होगा, b square minus four A C, ये तो आपने पढ़ा होगा, डी फोर ए सी होता है। तो ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, रख दो बी स्क्वायर यानी छत्तीस alpha square minus four A, A कितना है अल्फा, सी कितना है minus twelve less than zero.
तो यहाँ पर कहेंगे छत्तीस अल्फा स्क्वायर, छत्तीस अल्फा स्क्वायर प्लस बारह चको अड़तालीस alpha less than sorry less than zero, और यहाँ से बारह कॉमन आ गया और अल्फा भी कॉमन आ गया, फिर बारह तीन छत्तीस और प्लस बारह चको अड़तालीस लेस देन जीरो, और ये तो पॉजिटिव है और आपको मालूम है अल्फा निगेटिव है। अब ये बताओ दो चीजों को अगर मल्टीप्लाई निगेटिव लाना है तो क्या होगा, जब अल्फा निगेटिव है तो इसका मतलब ये कैसा होगा, पॉजिटिव होगा कि नहीं होगा? नहीं भी करना चाहते हो तो कर लो भैया नंबर लाइन बना के, तो भी वही बात होगी। आप यहाँ पर अब आपको ध्यान रखना ये चीज होगी, ये चीज होगी, तब हमारा क्या होगा, ये हमेशा निगेटिव होगा, और जब ये निगेटिव होगा उनका डॉट तो ऑलवेज उनके बीच में ऑब्ट्यूज एंगल बन रहा होगा। तो ये अल्फा निगेटिव है, लेस देन जीरो मतलब निगेटिव, तो जब ये निगेटिव है हमारा और हम जानते हैं दोनों को मल्टीप्लाई करने पर, यानी तीनों का, ये तो पॉजिटिव है इससे कोई मतलब नहीं, अब हमें इन तीनों का मल्टीप्लीकेशन निगेटिव लाना है तो भाई ये पॉजिटिव इसको हटा दीजिए, निगेटिव है तो ये कितना क्या होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए, तभी उन दोनों का प्रोडक्ट निगेटिव होगा। तो three alpha greater than minus four, alpha greater than minus four by three, alpha क्या होगा बोलो, greater than minus four by three और लेस देन जीरो, ये तो नेगेटिव है ना जीरो। बट अब यहाँ पर माइनस फोर बाई थ्री से अल्फा एक ऑप्शन दिया होता तो मजा आ जाती बेटा, ये क्वेश्चन पक्का गलत हो सकता था बोलूँगा। मान लीजिए हम एक ऑप्शन और रख दें यहाँ पे, ऑप्शन है माइनस फोर बाई थ्री से जीरो, बहुत लोग इसी को टिक लगा के आएँगे, जबकि ऑप्शन ये सही है। क्यों क्यों सही है? देखो बेटा आप बच्चों को ये ध्यान रखना है, उनका जो प्रोडक्ट है वो निगेटिव आना चाहिए, ठीक है। आप जरा अल्फा जीरो रखें इसमें, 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 चाहे इसमें रखो चाहे इसमें, अल्फा जीरो रखो, सेटिस्फाई कर रहा है ना, निगेटिव आ रहा है कि नहीं आ रहा, इसका मतलब अल्फा जीरो भी होगा। तो यहाँ पर ये लिख सकते हो, हमारा तो यही आ गया आंसर, हमारा आंसर तो यही आ गया, but alpha equal to zero पर क्या हो रहा है, ए डॉट बी कैसा आ रहा है, निगेटिव, इसलिए क्या है अल्फा जीरो भी लेना है। तो आपको लेना है तो आप एक काम करो, माइनस फोर बाई थ्री से अल्फा और ये जीरो, यानी अल्फा की जो वैल्यू होगी माइनस फोर बाई थ्री से जीरो पे क्लोज ब्रैकेट लगा देंगे आंसर। और अगर मान लीजिए वैसे करके करना चाहते हो तो भी हो जाएगा, देखो कैसे, चलो ये वाला तो हो गया, अब आप देख लीजिएगा। देखो दूसरा तरीका क्या है, हम यहाँ पे वैसे वेवी कर्व मेथड से करेंगे। अगर मान लो तुम्हें ये दिक्कत हो रही है तब भी उतना ही आना है बेटा, वेवी कर्व मेथड से होगा। ये कहाँ पे जीरो हो रहा है, ये एक काम करो, ये नीचे भेज दो बारह, तो three alpha three alpha plus four less than zero, कहां पर जीरो, जीरो पे जीरो, ये कहां पर zero, minus four by three. कैसे पता चल रहा है, जीरो के इक्वल कर दीजिए। थ्री अल्फा प्लस फोर को जब जीरो के इक्वल करोगे, माइनस का फोर, अल्फा होगा माइनस फोर बाई थ्री, तो माइनस फोर बाई थ्री पर जीरो हो रहा है, और ये माइनस फोर बाई थ्री को पहले लिखो, जीरो को बाद में कैसा लाना है, प्लस फिर माइनस, निगेटिव लाना है, तो अल्फा क्या होगा, माइनस फोर बाई थ्री से जीरो आ गया। या ऐसे भी देख लो, आप नंबर लाइन बनाओगे, दोनों का कॉमन वैल्यू लेनी है, कॉमन वैल्यू कैसे लिया जाएगा, अल्फा लेस देन जीरो मतलब जीरो से इन्फिनिटी, ये हो गया। और दूसरा क्या है, माइनस फोर बाई थ्री से जीरो, फाइनली आंसर क्या होगा, अल्फा जो होगा माइनस फोर बाई थ्री से जीरो, ये हो गया। बट मैंने अल्फा जीरो रख के देखा तो वो निगेटिव बन रहा है दोनों का डॉट, इसका मतलब हमारा यहां पर क्या होगा, आप देख सकते हैं यहां पर अल्फा जीरो होगा, यानी सी ऑप्शन करेक्ट हो गया। चलो लास्ट क्वेश्चन एक और देखेंगे, ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन है, बहुत दिमाग लगाओ इसमें और क्वेश्चन को सॉल्व करिए। कोई भी क्वेश्चन मुश्किल नहीं है, अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस है तो आप उस सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। कॉन्सेप्ट क्लियर होना जरूरी है। चलो आइए देखिए कैसे। जेईई मेन का ये भी क्वेश्चन है और ये हमारा क्वेश्चन आठ अप्रैल शिफ्ट वन में है। ए vector आपको गिवन है, बी vector आपको गिवन है, सी vector आपको गिवन है, B three vector, R is a vector such that ये दिया हुआ है, और R vector dot B minus C की वैल्यू आपसे जीरो के बराबर दिया है, तो आपसे इसको पूछ रहा है। जरूर कुछ ना कुछ खेल है, कुछ ना कुछ गजब का खेल है बेटा। बी vector ए बी और सी दिया है। अब बहुत बच्चे क्या करते हैं, अरे यार बहुत बच्चे क्या करते हैं, यहाँ पे ए रखते हैं, बी और सी और फिर कंपैरिजन है, वो सब बेकार तरीका। आप बच्चों को सबसे बेस्ट तरीका बता दे, मजा आ जाएगा इस सवाल को solve. R vector cross A minus, यहां पर लिखोगे B vector plus C vector cross A is equal to zero. इस वाले पूरे राइट पोर्शन को इधर शिफ्ट किया तो माइनस हो गया। अभी आर vector माइनस और ये B vector plus C vector cross A is equal to zero. इतनी बात ध्यान रखना, ए vector कॉमन ले लिया क्रॉस में। अब ये बताइए, आप बच्चों को ये मालूम है, दो vector अगर पैरेलल हो गए, भाई पूरी दुनिया जानती है कि अगर दो vector परपेंडिकुलर हैं तो दोनों का डॉट जीरो होगा बेटा।
दोनों का डॉट जीरो होगा। लेकिन अगर दो vector अगर पैरेलल हैं तो तब क्या होना चाहिए, तो दोनों का क्रॉस जीरो होता है। दोनों vector का क्रॉस अगर जीरो तुम्हें दिख रहा है, फिर से सुन लीजिए, दो vector का क्रॉस अगर आपको जीरो दिख रहा है तो ये ध्यान रखना है दोनों vector क्या होंगे, पैरेलल होंगे। ठीक है, तो यहां पर हमें इन दोनों का क्रॉस जीरो नजर आ रहा है, तो इससे बेनिफिट मिल गया, आर हमारा निकलने वाला है। कैसे, बहुत इजी है। देखो ये vector जो है R vector minus B vector plus C vector, ये हमारा क्या होगा, पैरेलल होगा किसके, ए के। और आप बच्चों को मालूम है कभी भी एक vector दूसरे के पैरेलल तो एक को दूसरे के टर्म में लिख सकते हो। चाहो तो आप A is equal to lambda times B लिख दो, या आप B is equal to क्या लिख सकते हो, B is equal to लिख सकते हो म्यू टाइम्स ए। अब लेकिन हमें आर निकालना है तो ये vector equal to lambda times A लिख दो। तो R vector minus B vector plus C vector is equal to lambda times A vector, और यहां से आर vector और ये उधर चला गया B vector plus C vector plus का लैम्डा टाइम्स ए vector. तो भैया अब बताओ एक ही अननोन मिल रहा है, ऐसे में आप आर को लेट करोगे एक्स आई क्या है प्लस वाई जे क्या है प्लस जेड के क्या, बताओ कितना तीन तीन अननोन दिख रहे हैं, तो ये बेकार तरीका है, इसको नहीं करना। ठीक है, तो हमारा तरीका बेस्ट यही है। अब हमें इससे क्या है, और ये बताओ आर vector का डॉट जब B vector minus C vector के साथ जीरो आ रहा है, इसका मतलब आर vector और बी माइनस सी परपेंडिकुलर, लेकिन हम इस आर की वैल्यू को वहां रखेंगे, लैम्डा निकलेगा। ये जरूर जो खेल है ना, ये कुछ होने वाला है, अभी मजा आने वाला है। अभी देखो तुम कैसे होगा, आप इसकी चिंता ना करें, आप जो जो डाटा है उस पर यूज करेंगे। चलिए इतनी बात क्लियर हो गई। अब आप एक काम करोगे, यहां पर बेटा क्या करेंगे, यहां पर लैम्डा कैलकुलेट करोगे, आर निकल आएगा। और ये तो तीनों vector मालूम है ही ना, ए बी और सी ए तीनों तो दिए ही हैं, लैम्डा निकल आए तीनों vector आ जाएंगे, आर भी आ जाएगा। लेकिन हम बहुत चालाकी से इसे सॉल्व करके दिखा रहे हैं। देखो इधर क्या करेंगे जरा समझो बेटा, देखो बहुत जबरदस्त क्वेश्चन होने वाला है। आर vector का इसके साथ डॉट है, तो भाई आर, आर की वैल्यू रखो, आर रखोगे बी vector, सॉरी आर की वैल्यू रखेंगे, जल्दी से रखेंगे, आर का जो ये वैल्यू है ये यहां पर पुट करेंगे, तो यहां से हमें लैम्डा निकल के आ जाएगा, मजा आने वाला है। क्या होगा बोलो, B vector plus C vector plus lambda times A vector dot B vector minus C vector.
तो इस पूरे का डॉट पहले इस पूरे के साथ कर लो तो मजा आ जाएगी। कैसे सर ये कैसे? अरे यार ये मालूम है ना ए vector, वो तो मालूम होगा यार, A vector plus B vector का डॉट अगर A vector minus B vector में होता है तो ये मॉडुलस ऑफ ए vector का स्क्वायर माइनस, तो ये ज्यादा बेस्ट है। अब ऐसे करोगे टाइम कितना लगेगा, बी का बी के में, फिर बी का सी में, फिर बी सी का बी में, सी का सी में, तो टाइम बर्बाद ना करो, डायरेक्ट कर दो, बी माइनस सी का डायरेक्ट इसमें कर दीजिए डॉट। तो ये हो गया मॉडुलस ऑफ बी का square minus modulus of C का स्क्वायर और plus lambda times A vector dot कितना होगा बी माइनस सी, और बी में सी को माइनस कर दीजिए चाहो तो, बी वाला vector ए वाला vector चलो अभी देख ले रहे हैं, बी माइनस सी कितना है, बी में सी को तीन में सत्रह गया, अगर तीन में सत्रह माइनस करोगे माइनस का फोर्टीन आई कैप, और सात में माइनस इसको माइनस करो प्लस हो जाएगा, सात और दो नौ जे कैप, और इसको माइनस करो माइनस तेरह और माइनस एक माइनस का चौदह ठीक है, ये हो गया बेटा, और इज इक्वल टू जीरो हो जाए। अब देखो मजा आने वाला। इसके बाद मॉडुलस ऑफ बी कितना है, एक सौ उनहत्तर में आप उनचास जोड़ोगे फिर नौ जोड़ोगे, यही तो है बेटा, स्क्वायर करके ऐड करना है। तो ये कितना है सत्ताईस हो गया, चार और दो छह और छह बारह, और ये दो सौ सत्ताईस, तो दो सौ सत्ताईस अंडर रूट के अंदर रहेगा ना मॉड, तो उसका स्क्वायर करेंगे तो दो सौ सत्ताईस हो गया, माइनस मॉडुलस ऑफ सी कितना है, ये हो गया 289, 289 में चार जोड़ोगे दो सौ तिरानवे, दो सौ चौरानवे प्लस का दो सौ चौरानवे। समझ में आना चाहिए कैसे, 289 में चार ऐड किया 293, 293 में वन और ऐड होगा 294, और अंडर रूट के अंदर स्क्वायर करेंगे तो अंडर रूट हट जाएगा। और इस ए का डॉट कर दो यार, इसके साथ ए का डॉट करो तो ये minus fourteen into nine multiply कर दीजिए। अभी नाइन का टेबल पढ़ लो आप फोर्टीन बार, माइनस वन ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, ठीक है, माइनस तेरह, माइनस तेरह का नौ में मल्टीप्लाई, तो ये क्लियर हो जाना चाहिए, एक सौ सत्रह होता है। और पच्चीस का माइनस चौदह में मल्टीप्लाई करोगे तो ये तो टेबल नहीं याद होगी तो कोई बात नहीं, इसको प्लस कर दो, चाहो तो पच्चीस का मल्टीप्लाई चौदह में, चौदह पंजे सत्तर कर दो, ठीक है, जैसा आपका मन है। माइनस हो गए, सॉरी ये हमारा माइनस हो गया, चौदह पंजे सत्तर ठीक है, सत्तर हो जाएगा और फिर चौदह पंजे सत्तर और चौदह दूनी अट्ठाईस, अट्ठाईस और सात पैंतीस हो जाएगा और इज इक्वल टू जीरो। तो यहां से अगर हम कैलकुलेशन देखेंगे 294 में अगर 227 को माइनस करेंगे तो चौदह में सात एक छह, सिक्सटी वन, ठीक है, कोई बात नहीं, कहीं पर मिस्टेक होगी तो अभी समझ में आ जाएगा। ये 67 हो रहा है, कुछ लग रहा गड़बड़ी हो गई, क्योंकि ये पैटर्न ऐसा जो गिवन है ना, अभी हम बना रहे हैं, तो रुक जाइए। इधर कैलकुलेशन करेंगे, minus one twenty six, minus एक सौ सत्रह, माइनस तीन सौ पचास, सात और छह तेरह, छह सात और दो नौ, चार और एक पांच, देखो माइनस फाइव नाइनटी थ्री बन गया ये आपका। चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, अभी हो जाएगा। यहां पर मैंने क्या किया, सबसे पहले इसको एक बार समझ लेते हैं, इसका इसके साथ डॉट करेंगे तो क्लियर हो जाना चाहिए कि जब डॉट करोगे तो कितना होगा, modulus of B square minus modulus of C square. तो यहां पर मॉडुलस ऑफ बी कितना है, अच्छा इसका स्क्वायर हमने गलत तो नहीं किया था, चलो चेक कर ले रहे। इसका स्क्वायर 169, इसका स्क्वायर कितना होगा उनचास, और इसका स्क्वायर कितना होगा 9, ठीक, ऐड किया 9 और 9 18, 27 हो गया, क्लियर हो गया। चार दो छह और छह बारह हो गया, दो सौ सत्ताईस हो गया, अंडर रूट के अंदर उसका स्क्वायर ये हो गया। मॉडुलस ऑफ सी कितना है 289, 289 में 4 ऐड किया, दो सौ तिरानवे, दो सौ चौरानवे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, तो यहां पर ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहां से अब हम कैलकुलेशन देख लेते हैं कितना होगा। दो सौ चौरानवे मैंने जब 227 माइनस किया तो कितना होगा, 14 में, अच्छा ये 7 आएगा, सॉरी गलत हो गया, मैं जोड़ दिया सात चार ग्यारह, गलत हो गया, माइनस करना है ना, यहाँ पर माइनस करना है बेटा, 14 में 7 के साथ और ये 8 में 2 गया 6, तो माइनस सिक्सटी सेवन और इधर हो जाएगा minus five ninety three lambda is equal to zero. तो जब आप ये देखोगे मजा आने वाली है भैया, मजा आने वाली, देखो वही डिजिट यहाँ पे भी आ रही नंबर। तो यहां पर क्या करोगे बेटा जरा मुझे बताइए, minus sixty seven equal to five ninety three lambda, तो lambda is equal to minus sixty seven divide में फाइव नाइनटी थ्री। अब कैसे मजा आएगी जरा देखेंगे, कैसे मजा आएगी।
देखो R vector equal to B vector plus C vector, ये रखो यहाँ पे। 67 डिवाइड में पाँच सौ तिरानवे, अब खत्म सवाल, कोई दम नहीं है सवाल में। इसका एक काम करो, पाँच सौ तिरानवे का मल्टीप्लाई कर दो, तो ये हो जाएगा 593 आर vector और 593 पूरा B vector plus C vector एक साथ लिख दो, और माइनस इसमें मल्टीप्लाई करोगे 67 है। अरे भैया कितना कमाल हो गया, देखिए 593 R vector plus 67 A vector equal to 593 B vector plus C vector, वो तो क्या खत्म। अब क्या होगा बेटा, अब तो यार मजा आ गया भैया। ये चीज जो है ऊपर रख दो, इसके, इसके ऊपर रखोगे तो पाँच सौ तिरानवे का स्क्वायर, वो तो नीचे है ही, और फिर इस मॉड का स्क्वायर खत्म खेल। इसका स्क्वायर कितना होगा, देखो ये वैल्यू पूरी रख दो इस न्यूमरेटर में, तो ये हो जाएगा पाँच सौ तिरानवे का स्क्वायर हो गया। इधर कितना हो गया, B vector plus C vector के मॉड का स्क्वायर, मॉड है ना नंबर का स्क्वायर तो वही रहेगा, तो ये हो गया, ये कैंसिल हो गया। और B vector plus C vector कितना होगा, बी vector में अगर हम सी vector को ऐड करते हैं तो हमारा कितना होगा बेटा, बस खत्म खेल। B vector plus C vector add कर दो जरा, तो ऐड करोगे तीन आई के में सत्रह जोड़ोगे तो बीस आई के, और सात में माइनस दो ऐड करोगे पांच जे के, और इधर माइनस तेरह में दो ऐड प्लस वन ऐड करोगे माइनस बारह के के। अब ये यहां पर क्या होगा, देखो बीस का स्क्वायर हो गया चार सौ, इसका स्क्वायर एक सौ चौवालीस और इसका स्क्वायर पच्चीस, पांच चार नौ, और ये कितना होगा छह, पांच सौ उनहत्तर। लेकिन अंडर रूट के अंदर हम जानते पांच सौ अंडर रूट का भी अंडर रूट, लेकिन कोई फायदा नहीं, स्क्वायर हो जाना है तो अंडर रूट हट जाएगा, फाइव सिक्सटी नाइन हो गया। तो आप देख सकते हैं ये न्यूमेरिकल आंसर टाइप क्वेश्चन था। इस तरीके से हमारे ये जितने भी आज मैंने क्वेश्चन बताए कंप्लीट हुए हैं। vector के आगे भी क्वेश्चन हम बताते चले जाएंगे आपको लगातार। हम जेईई मेन के सॉल्यूशन और भी कुछ आपको डिस्कस करना है या कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Okay, thank you.